चलिए लोटेंगे आपके पास लेकिन इस बीश बड़ी कबर आपको बता दे की पुलिस शहीद दिवास आज है और डीजीपी भुपेंदि सिंग ने यहाँ पर श्रधान जली अर्पित की है इस दोरान रक्तदान शिविर का भी आयोजन किया गया और इसी कबर पर और जदा अब आज मिल रही है आपको सतिन नराइन चलिए एक बफिर से जोनने की कोशिश करेंगे तो पुलिस शहीद दिवास आज है और डीजीपी भुपेंदिर सिंग ने यहाँ श्रधान चली अर्पित की है आर्पित सित शहीद इसमारक पर ये कारक्रम का आयोजन रखा गया थ शहीद हुए पुलिस कर्मियों को आज शरधान चली दी जा रही है उनके कीये गए कामों को सराह जा रहा है और इस वक्त हमारे साथ हमारे सयोगी सत्तन नराइन शर्माय वपेंद से जुड़ गए हैं पुलिस की जो ड्यूटी है जनता की सुरक्षा करने की वो ड्यूटी केवल अपरादियों से सुरक्षा करने की यह नहीं है रक्षा और सुरक्षा कई मायने में कई प्रकार से आप कर सकते हैं और रक्तदान भी अल्टिमेटली किसी ना किसी की जीवन की रक्षा करने में ही काम आएगा तो आज मैंने एक दूसरे प्रकार से अपनी ड्यूटी को ही अंजाम दिया है और ये श्रद्धांजली है उन सभी वीर सपूतों के लिए जिनोंने अपनी ड्यूटी को अपने प्राणों से उपर रखा और ड्यूटी के लिए अपने प्राण तक न उचावर कर दिये और मैं सभी उन वीर सपूतों को श्रद्धांजली देते वे सभी से कहना चाहूंगा कि रक्तदान अवश्य करें जो भी स्वस्थ हैं साल में कम से कम एक बार रक्तदान जरूर करें यही एक ऐसा डोनेशन है जो आप जीवित रहते वे कर सकते हैं बार बार कर सकते हैं और यह एक ऐसी चीज है जिसको अभी तक डॉक्टर्ज ने या साइंटिस्ट ने लैब में बनाने में सफलता प्राप्त नहीं करी है यानि यह एक जीवित व्यक्ति के द्वारा ही दिया जा सकता है तो मेरा सभी से अनुरोध है आपके चैनल के माध्यम से अपील है कि जादा से जादा लोग इसमें भाग ले और वक्त तो से मांग उठती है कि सेना के जो जवान शहिद होते है पुलिस के द्वान शहिद है तो पुलिस के द्वानों को भी उनकी दर तर्जीश दी जाए है कि ये नीतिगत निर्ने है वो चदिकारियों का निर्ने है इसकी मांग उठती रही है मुझे विश्वास है सही सतर पर इसका परीक्षन हो रहा होगा और देखे कोई भी पुलिस कर्मी या सेना का कर्मी जो विभिन परिलाव या दरजा मिलता है उसकी वज़े से वो अपने प्राणों की आहुती नहीं देता वो अपने ड्यूटी अपने करतावे के प्रती जो निष्ठा है उसके कारण इतनी बेफिक्री में अपनी ड्यूटी करता है कि उसे अपने प्राणों का ध्यान भी नहीं रहता जो उसको recognition मिलना है वो उसमें ऐसा नहीं है कि पहले के मुकाबले और बहतर चीजें सोविधाएं उनके परिवानों को मिलने लगी है और मेरा मानना है कि बविशे में इसमें और व्रिद्धी होगी तो यह थे डियाजी क्राइम गुरोश वास्ता जुनों ने बताया कि चहीद दिवस के उसर पर हर वगार्श वो रखदान करते हैं करते हैं करते हैं